ओम नमाह सिवाय हर हर महादेव नमस्कार घरे लूप चार में आपका स्वागत है आसा करता हूँ कि आप लोग भी अच्छे होगें आप लोगों के किर्पा और असिर्बाद से हम बहूत अच्छे हैं आज हम इस विडियो में एक सक्ति साली उपाय दे रहा हूं इस उपाय से आप जो मांगेंगें मिलेगा जो चाहेंगें वही होगा सफलता आपकी कदम चुमेगें अगर आप चाहते हैं कि जीमन की सारी सुक्सुवधा हमारे पास उपलब्द हो तो इस उपाय को करके आप हासिल कर सकते हैं तिरीफ पांच मीनट के उपाय से अपने जीमन को खुशहाल बना सकते हैं तो साथियों इस उपाय को आपको दीनवार की कोई जरूरत नहीं है किसी भी दीन से आप कर सकते हैं यह एक छोटा सा पांच मीनट का साधना है और इसी साधना से आप इतना उचा उठ सकते हैं तो आप इस साधना को पांच बजे सुबह यानि ब्रह्म महूर्त में सुर्ज उदे से पहले अगर करते हैं तो इसका शमतकार ततकाल देखने को मिलेगा अगर इस समय आप नहीं कर पाते हैं तो बीन में किसी भी समय अपने घर में बैठ कर कर सकते हैं रातरी में बैठ कर सकते हैं लेकिन मित्रों घर में जब आप बैठ हैं या तो पूर्यव दिसा मूह करें या पच्छिम दिसा करें लेकिन सीधा बैठ हैं ताकि ये पीठ की जो रिन है हड़ी है बेलकुल सीधा रहे और मित्रों अपनी जो शरीर की नाभी है इसी को नाभी बोलते हैं मित्रों ये नाभी है यह नाभी इस बर्मंद से जूरी हुई है जितना कार्य उत्पन होता है यहीं से होता है तो आज जो मैं उपार बता रहा हूं इसको जगाने के लिए इसको जागीत करने के लिए अगर यह जग गया तो आपकी जीमन की सारी बधाएं दूर हो जाएगा बिना मांगे सब कुछ मिलेगा तो मित्रो इसके लिए एक अक्षर का मंत्र है वो हमें लास्ट में आपको दिखाऊंगा इसको ओम एक ओम हो गया आए एक ओ और मां ओम तो इसको नहीं परियोग करना है ओम को तो मित्रो जब यह परियोग करना हो तो कपड़े को हटा दिजिएगा और हाथ की अपने राइट यानि दाहिना हाथ की रिंग फिंगर यानि यह छोटी वाली के बाद जिसको अनामिका बोलते हैं इसको इस अंगली से नाभी पर इसको रखें और रखने के बाद ओम को बोलें अराम अराम से बोलें जल्दी नहीं पांच मिनट सब यह उपाय करना है तो मित्रों उपाय करते समय आपका ध्यान ओम पर और नाभी पर और अंगली पर होना चाहिए परियोग के समय में कोई इक्था, कोई मनो कामणा नहीं रखना है जब भी आप परियोग करें, उपाय करें साधना करें कोई इक्था परगट नहीं करना है करो अब अपने दिमाग को शांत और सीर सरदा से इस उपाय को करें मित्रों अगर आप ज्यादा से ज्यादा देर तक इस साधना को करते हैं तो आपको ततकाल फायदे नजर आएंगे अगर कोई इक्षा आपको रखना है तो आप साधना के बाद दिन में अपने दिल में रखें कि हमारा यह काम जल्दी हो जाए यह काम हो जाए यह मुझे मिल जा तो यह सब आपको बाद में रखना है साधना के समय कोई नहीं साधना के समय क्यों आप साधना में लीन हो जाएं फिर देखें चमत का बीना मांगे सब कुछ मिलेगा तो मित्रो यह इत बिलकुल सरल और सधारन उपाए है इस उपाए से आप जीवन में क्या क्या कर लेंगे आप यह भी नहीं सोचें हो गएं ऐसी ऐसी चमत कार देखने को आपको मिलेगा तो मित्रो चले हम सबसे पहले आपको वह वूम दिखा दें ताकि आपका संका दूर हो जाए तो मित्रो यह रहा ओम इसी का जब करना है और अराम से करना है स्वर के साथ ओम जिसके अंदर जहनकार हो तो मित्रो यह उपाय आपकी भविश आपके किस्मत को बदलने वाला है स्वे हुए भाग को विगडी हुए किस्मत को चमका देने वाला है तो मित्रो यह उपाय से आप बन सकते हैं धनवान सफलता और दौलत आपकी कदम चुमेगी तो मित्रो विडियो के कमेंट बक्स में यह सिर राम जरूर लिखें विडियो देखने के लिए आपको धन्यवाद है तो इस विडियो में इतना ही और हमें दीजिये इजाजात नमस्कार